नमस्कार पश्चिम मंगाल के आदने मुख्यमंत्री सूश्री मम्ता जी केंद्रिय मंत्री मंडल में मेरे सहयोगी मन्सुक माडविया जी सुभाज सरकार जी सांतनु ठाकूर जी जौन बरला जी नितिष्ट प्रामाणिक जी नेता पर्तिपक्ष सुभेंदु अधिकारी जी सी एन सी आई कौलकता की गवर्निंग बाड़ी के सतश्यगान हेल्ज सक्टर से जूडे सभी कर्मट साथी अन्य महनुभाव देवी और सज्जनों देश के हर नागरिक तक उत्तम स्वास्त सुभिधाय पहुचाने के राष्ट्रिय संकल्पों को मजबूत करते हुए आज हमने एक और कदम बढ़ाया है चितरंजन नेशनल कैंसर इंस्टिटूर का ये दूसरा कैंपस परश्चिम मंगाल के अनेकों नागरिकों के लिए बड़ी सुभिधा लेकर आया है इससे विशेज रुप से उन गरीब उन मद्यमबर्ग परिवारों को बहुत राहत मिलेगी जिनका कोई अपना कैंसर से मुकाबला कर रहा है कैंसर से जुड़ा इलाच इससे जुड़ी सरजरी और थेरेपी अब कुलकता के इस आधुनिक अस्पताल की वज़र से भी और सुलब हो जाएगी साथियों आज ही देश ने एक और महत्वपून पड़ाव को पार किया है साल की शुरुआत देश ने पंदरा से अठारा साल की उमर के बच्चों के लिए वैक्सिनेशन से की थी वही आज साल के पहले महने के पहले हपते में भारत एक सो पचास करोड वन पॉइंट फाइव बिलियन वैक्सिन डोजिज का एतिहासिक मुकाम भी हासिल कर रहा है एक सो पचास करोड वैक्सिन डोज वो भी एक साल से कम समय में हैं ये आंकणों के हिसाब से बहुत बड़ी संख्या है दुनिया के जादातर बड़े बड़े देशों के लिए भी ये किसी आश्चिर्य से कम नहीं है लेकिन भारत के लिए ये एक सो तीस करोड देश्वास्यों के सामर्थ का प्रतीक है भारत के लिए ये एक नई इच्छा शक्ति का प्रतीक है जो असंभव को संभव करने के लिए कुछ भी कर गुजरने का होसला रखती है भारत के लिए ये प्रतीक है आत्म विश्वास का ये प्रतीक है आत्म अन्दिर भरता का ये प्रतीक है आत्म गवरव का मैं आज इस आउसर पर सभी देश्वास्यों को बधाई देता हूँ सात्यों कोरोना के खिलाब लड़ाई में हमारा ये वैक्सिनेशन प्रोग्रेम उतना ही महत्वपुन है जितना खतरनाक ये भेश बदलने वाला कोरोना वाइरस है आज एक बार फिर दुनिया कोरोना के नए अमिक्रोन वैरियंड का सामना कर रही है हमारे देश में भी इस नए वैरियंड के खारण केसे से तेजी से बढ़ रहे हैं इसलिए एक सो पचांस करोड वैक्सिन डोज का ये सुरक्षा कवच हमारे लिए बहुत महत्वपुन हो जाता है आज भारत की वैस्क जनसिंख्या में से 90 प्रतिशत से जादा लोगों को वैक्सिन की एक डोज लग चुकी है सिर्फ पांच दिन के भीतर ही देड़ करोड से जादा बच्चों को भी वैक्सिन की डोज लगाई जा चुकी है ये उपलब्दी पूरे देश की है हर सरकार की है मैं विशेश रुप से इस उपलब्दी के लिए देश के वैज्यानिकों का वैक्सिन मैनिफेक्टरर्स का हमारे हेल्थ सेक्टर से जुड़े साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ सबके प्रयासों से ही देश ने उस संकल्प को सीखर तक पहुँचाया है जिसकी सुरुवात हमने सुन्ने से की थी साथियों सो साल की सबसे बड़ी महामारी से मुकाबले में सबका प्रयास की भावना ही देश को मजबूती दे रही है कोवीड से लड़ने के लिए बेसिक और क्रिटिकल इंफ्रस्रक्टर के निर्मार्ण से लेकर दुनिया के सबसे बड़े सबसे तेज मुक्त टिका करण अभ्यान तक ये ताकत आज हर तरब दिख रही है इतनी बहुगोलिक, आर्थिक और सामाजिक विविदताओं वाले हमारे देश में टेस्टिंग से लेकर टिका करण का इतना बड़ा इंफ्रस्रक्टर दिस तेजी से के साथ हमने विक्सित किया है वो पूरी दुनिया के लिए एक उदाहरन बन रहा है साथियों, अंधेरा जितना घणा होता है प्रकाश का महत्व उतना ही जादा होता है चुनवतियां जितनी बड़ी होती हैं, होसला उतना ही महत्वपुन हो जाता है और लड़ाई जितनी कठीन हो अस्त्र सस्त्र उतने ही जरूरी हो जाते हैं सरकार द्वारा अब तक पस्चिम बंगाल को भी कोरोना वैक्सिन की करीब करीब ग्यारा करोड डोस मुप्त मोहिया कराई जा चुकी है बंगाल को डेज हजार से अधिक वेंटिलेटर नव हजार से जादा नए अक्सिजन सिलेंडर भी दिये गए है 49 पिये से नए अक्सिजन प्लांट्स ने भी काम करना शुरू कर दिया है ये कोरोना से मुकाबले में पस्चिम मंगाल के लोगों की मदद करेंगे साथ को चितरंजन नेशनल कैंसर इंस्टिटूट के केंपस में लगी देश बंदू चितरंजन दाज जी और महर्चे सुसरुत की प्रतिमाएं तो हम सभी के लिए बहुत बड़ी प्रेणा है देश बंदू जी कहते थे मैं इस देश में बार बार जन्म लेना चाहता हूँ ताकि मैं इस देश के लिए जी सकूँ इसके लिए काम कर सकूँ महर्चे सुसरुत स्वास्त के इक्षेत्र में पूरातन भारतिय ज्यान के प्रतिमीम रहे ऐसी प्रेणाओं से बीते बर्षों में देश बाचों के स्वास्त से जुड़े संपूर समाधानों के लिए होलि स्ट्रिक तरीके से काम हुआ है सबका प्रयास की भावना से आज देश के हेल्थ इंफ्रा को हेल्थ प्लानिंग को इंटिग्रेटेड करने का राष्टिय संकल्पों से जोड़दे का काम तेजी से हो रहा है हम हिल्थ सेक्टर में आज जो चुनोतियां है उनसे निपटने के साथ साथ भविष्य को सुरक्षित बनाने के लिए निरंतर काम में जूटे हैं वो वजह हैं जो बिमारियों का कारण बनती हैं उन्हें दूर करने का प्रयास हो रहा है बिमार होने की स्तिती में इलाज, सस्ता और सुलब वो इस पर हमारी सरकार का ध्यान है और उसके साथ ही डॉक्टर और मेडिकल इंफ्रा की केपिसिटी का विस्तार करके स्वास्त सेवाओं को बहतर बनाया जा रहा है साथियों इसलिए अपने हेल्थ सेक्टर को ट्रांस्फॉर्म करने के लिए देशाच, प्रिवेंटिव हेल्थ, एफोर्डेबल हेल्थ केर, सप्लाइ साइड इंटर्वेंशन और मिशन मोड अभ्यानों को गति दे रहा है प्रिवेंटिव हेल्थ केर को योग, आयरुवेट, फीट इन्या मुवमेंट, युनिवर्सल इम्मुनाइजेशन जैसे माध्यमों से प्रोटसाइट किया जा रहा है स्वच्छ भारत मिशन और हर गर्ल जल जैसी राष्टी योजनाओं से गाव और गरीप परिवारों को अनेक बिमारियों से बचाने में मदद मिल रही है आर्सेनिक और दूसरे चरणों से जो पानी प्रदूशित होता है देश के अनेक राज्यों में कैंसर का भी एक बड़ा कारण है हर घर जल अभियान के से इसके द्वारा इस समस्यां के समाधान में बहुत मदद मिल रही है साथियों लंबे समय तक हमारे हां गरीब और दिम्न मद्यमवर्ग स्वास्त सुविदावयों से इसलिए बंचित रहे क्योंकि या तो इलाज सूलब ही नहीं था या बहुत महंगा था गरीब अगर गंबीग बिमारी से ग्रसीद होता था तो उसके पास दो ही विकल्प थे या तो वो कर्ज ले अपना घर या जमीन बेचे या फिर इलाज का विचार ही टाल दे कैंसर की बिमारी तो ऐसी है जिसका नाम सुनते ही गरीब और मद्यमवर्क हिम्मत हारने लगता है गरीब को इसी कुछ उक्र इसी चिंता से बहार निकालने के लिए देश सस्ते और सुलब के लिए निरंतर कदम उठा रहा है बिते सालों में कैंसर के इलाज के लिए जरूरी दवाओं की क्यूमत में काफी कमी की गई है अब ही मन्सुग भाई इसका विस्तार से बता भी रहे थे पस्चिम मंगाल सहीत पुरे देश में जो आठ हजार से जादा जन आउसदी केंदर स्थापित किये गए हैं उनमें बहुत सस्ते दाम पर दवाईयां और सर्जिकल सामान दिये जा रहे हैं इन स्टोर्स पर कैंसर की भी पचास से अधिक दवाईयां बहुत कम कीमत पर उपलब्द हैं कैंसर की सस्ती दवाउं को उपलब्द कराने के लिए विशेस अमरित स्टोर भी देश भर में चल रहे हैं सरकार का यही सेवा भाव यही संवेदन सिल्टा गरीबों को सस्ता इलाज सुनिश्चित करने में मदद कर रहा है सरकार ने पान सो से जादा दवाईयों की जो किमत नियंत्रित की हैं वो भी मरीजों के हर साल तीन हजार करोर रुपिय से भी जादा रकम बचा रही है नागरीकों के पैसे बच रहे हैं कोरोनरी स्ट्रेंट्स की कीमत तो फिस्ट किये जाने की वज़े से हाट के मरीशों के हर साल साड़े चार हजार पांसो करोड रुपिय से ज़्यादा बच रहे हैं सरकार ने नी इंप्लांट्स की कीमत कम करने का जो निर्ले किया उसका विशेश लाप हमारे सीनियर सिंटीजन्स को हमारे ब्यूजूर को माता हो बहनों को पुर्शों को उसका लाब हुआ है इस वज़े से बुजूर्ग मरीजों से पंद्रा सो करोड रुपिया हर वर्ष बच रहे हैं सरकार जो प्रदान मंत्री नेशनल डायलिसिस प्रोग्रेम चला रही है उसकी मदद से बारा लाग गरीब मरीजों को मुप्त डायलिसिक की सुविदा मिली है इससे भी उनके पान सो बीस करोड रुपिये से भी जादा रकम उनकी बचत हुई है साथियों आईशमान भारत योजना आज एफ़र्डेवल और इंक्लूजिव हेल्थ केर के मामले में एक ग्लोबल बेंचमार्क बन रही है पीएम जय के तहद देशभर में दो करोड साथ लाग से जादा मरीज अस्पतावों में अपना मुप्त इलाज करा चुके है अनुमान है कि अगर ये योजना नहीं होती तो इनी मरीजों के अपने इलाज पर पचास से साथ हजार करोड रुपे खर्च करने पड़ते साथ योँ आईशुमान भारत का लाप सत्रा लाज से जादा कैंसर के मरीजों को भी हुआ है चाहे कीमो थरेपी हो रेडियो थरेपी हो या फिर सरजरी इन मरीजों को अस्पताल में हर सुविदा मुप्त मिली है कल्पना कीजिए सरकार के ये प्रयास नहीं होते तो कितने गरीबों का जीवन संकट में फस जाता या कितने परिवार कर्ज के कुछ चक्र में फस जाते साथियों आईश्मान भारत सिर्फ मुप्त इलाज का माध्यमपर नहीं है बलकि अर्ली डिटेक्शन अर्ली ट्रीक्मेंट इसमें भी बहुत कारगर्सित हो रही है ये कैंसर जेशी सभी गंबीर बिमारियों के लिए बहुत आवशक है वरना हमारी यहां तो जादातर मामलों में कैंसर का पता लास्ट स्टेज में ही चलता था जब बिमारी इलाज हो जाती थी इसी समस्या को दूर करने के लिए तीस वर्थ से अधिक आयू के साथियों में डायबिटिज हाइपरटेंशन और कैंसर की आयुशमान भारत योजना के तहट गाओ गाओ में बन रहे हजारों हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर इसमें आज बहुत उपयोगी सिद्ध हो रहे है मंगाल में भी ऐसे पांच हजार से जादा हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाए गए हैं देज भर में लगभग 15 करोर लोगों को ओरल, ब्रेश्ट और सर्वाइकल कैंसर के लिए स्क्रीन किया जा चुका है। स्क्रीनिंग के बाद जिन में लक्षन दिखते हैं, उनके इलाज के लिए गाउं के स्तर पर ही हजारों स्वास्त कर्मियों को विशेज रुप से ट्रेन भी किया गया है। साथ को, एक और बहुत बड़ी समस्या हमारे हिल्फ सेक्टर की रही हैं, डिमांड ओर सप्लाइ में बहुत बड़ा गैप। डॉक्तर और दूसरे हिल्फ प्रॉफफेशनल्स हो या फिर हिल्फ इन्फरासेक्र। दिमांड और सप्लाई के इस गैप को भरने के लिए भी देश में आज मिशन मोड पर काम हो रहा है। में हमारे यहां सिर्फ छे एम्स होते थे आदेश 22 एम्स के ससकत नेट्वर के तरफ बढ़ रहा है। देश में कैंसर केर इंफ्रास्रक्टर को मजबूत करने के लिए 19 टेट कैंसर इंस्टिटूट्स और 20 टर्फरी कैर कैंसर सेंटर्स भी स्विक्रूत किये गए हैं। तीज से अधिक संस्थानों कर देजी से काम चल रहा है। पस्चिम मंगाल में भी कोलकता, मुर्शिदावार्द दवर्दमान के मेडिकल कॉलेज में अब कैंसर से मरीजों का इलाज और आसानी से हो जाएगा। हमारे आरोगी मंत्री मंसुख भायनी इसका विस्तार से वर्णन भी किया है। इन सारे प्रयासों का एक बहुत बड़ा प्रभाव हमारे देश में डॉक्टरों की उपलब्दता पर पड़ेगा। जितने डॉक्टर देश में पिछले सत्तर वर्षों में बने उतने डॉक्टर देश में अब अगले दस वर्षों में बनने जा रहे है। साथ क्यों, पिछले वर्ष देश्ट में जो दो बड़े राष्ट्री अभ्यान शुरू किये गए हैं, वो भी भारत के हेल्थ सेक्टर को आधुनिक स्वरूप देने में बहुत मदद करेंगे, आईश्मान भारत, डिजिटल हेल्थ मिशन, इलाज में देश वाच्चों की मुलियत बढ़ाएगा, मेडिकल हिस्ट्री के डिजिटल रिकोर्ड से इलाज आसान और प्रभावी हो जाएगा, छोटी-छोटी बिमारियों के लिए अस्पताल के चक्र का जंजट कम होगा, और इलाज होने पर, इलाज पर होने वाली अतरिक खर्ट से भी नागरिकों को म मुक्ति मिल पाएगी, इसी तरह आईश्मान भारत इंफ्रस्क्रेक्टर मिशन से, क्रिटिकल हेल्ट केर से जुड़ा मेडिकल इंफ्रस्क्रेक्टर, बड़े शहरों के साथ साथ अब जीला और ब्लॉक्स तर पर भी सुलब होगा, इस योजना के तहत, पस्चिम मंगाल को भी पाँच वर्स में डाई हजार करोड रुपे से अधिक की मदद मिलनी सुनिश्चित हुई है, इससे पूरे राज में सैंकडो हेल्थ सब सेंटर्स बनेंगे, लगबग एक हजार सहरी हेल्थ और वैलनेस सेंटर ऑपरेशनल होंगे, दरजनों डिस्टिक इंटिग्रेट पब्लिक हिल्थ लेब्द बनेगी, और जिलाश्पतालों में सैंकडो क्रिटिकल कैर बेट्स की नई क्यप्रिसिटी तयार होगी, ऐसे प्रयासों से हम बविश्य में कोरोना जैसी महामारी से और बहतर तरीके से निपट पाएंगे, भारत को स्वस्त और समर्थ बनाने का या भ्यान ऐसे ही जारी रहेगा, मेरा सभी नागरिकों से फिर आगर हैं कि सतर्क रहें, सभी जरूरी सावधानियां बरते हैं, मैं फिर एक बार इस कारक्यम में उपस्दित हर किसी का रुदे से बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ, आप सब को अनेक अनेक शुपकामन देता हूँ, बहुत-बहुत धन्यवाद